ये है Nawada की करिश्माई मस्जिद, जो सालों तक पानी में डूबा रहा, अब बाहर निकलने पर सुर्खियों का हिस्सा बन गई है, जिसे देखने के लिए दूर दराज से हजारों की तादाद में लोग पहुंच रहे हैं। आइए आप भी जानिए इस रहस्यमयी मस्जिद के बारे में। Nawada जिले के रजौली में सालों तक फुलवरिया डैम में यह मस्जिद डूबी थी, जिसके बारे में स्थानीय लोग भूल ही चुके थे। अब जब डैम का पानी नीचे उतरा है तो कोई तो कई दशकों बाद मस्जिद बाहर निकल आई है। बरसों से पानी में डूबी हुई मस्जिद पूरी तरह से दिखने लगी है। मस्जिद की तामीर इस्लामिक वास्तुकला के हिसाब से की गई है, जिससे अंदाजा होता है कि ये मुगलिया सल, सल्तनत काल की मस्जिद है। गौरतलब है कि फुलवरिया डैम का निर्माण उन्नीस सौ चौरासी में कराया गया था। इससे पहले इस जगह पर बड़ी आबादी होती थी। जब सरकार ने इस एरिया का अधिग्रहण किया तो लोग विस्थापित हो गए, लेकिन अपनी विरासत पीछे छोड़कर चले गए। लेकिन डैम बनाने के दौरान मस्जिद से कोई छेड़खानी नहीं की गई, जो अब भी सुरक्षित है। फिलहाल डैम का जलस्तर घटने से मस्जिद का दिखना कौतूहल का कारण बन गई है।
बारे में चर्चा उसके बारे में क्या जानते हैं आप?
उस मस्जिद में हम नमाज़ पढ़े हैं। हमारे दादा परदादा के टाइम में मस्जिद बने हुए हैं। हम लोग उतना होश नहीं है। सरकार वहाँ से उजाड़ दिया हम लोग चौरासी में। वहाँ से उजाड़ के हम लोग हरदिया में आए।
मस्जिद का क्या नाम है?
नूरी मस्जिद।